जय हिंद। इस वीडियो में Tata power company के बारे में बात करेंगे। देखिए, Tata power CGPL company को एक्वायर करने जा रही है। यह खबर अब तक आपको मिल गई होगी, नहीं भी मिली होगी तो इस वीडियो में इसके बारे में तफसील से बात होगी, क्योंकि एनसीएलटी से इसके लिए मंजूरी भी मिल चुकी है Tata power को। और साथ में जब इतने सारे पॉजिटिव न्यूज़ और अपडेट निकल कर सामने आ रहे हैं तो इसके लिए कुछ टारगेट भी दिए जा रहे हैं बाजार की तरफ से। तो क्या टारगेट रहेंगे जिससे आप शॉर्ट टर्म में अगर प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं Tata power stock में तो आपको सहूलियत मिलेगी, इसके बारे में भी बताऊँगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, Tata power जो कंपनी है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का काम करती है, अर्थात बिजली पैदा करती है और उसको लोगों के घर घर तक पहुंचाने का काम भी करती है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन भी करती है। पहले क्या होता था कि Tata power सिर्फ बिजली बनाती थी, उसको दूसरों के घरों तक पहुंचाने का काम दूसरी कंपनियां करती थी। जैसे जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर का नाम आपने सुना होगा। जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ टावर लगाने का काम करती है, वह कोई टेलीकम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड नहीं करती है। उसी तरह पहले सिर्फ ये बिजली बनाती थी और उसके लिए दूसरी कंपनियाँ होती थी जो सिर्फ बिजली पहुँचाने का काम करती थी। हालांकि आज के समय में सभी काम Tata power खुद ही करता है। Tata power देखेंगे तो thermal power plant, hydrocarbon, renewable energy सभी प्रोजेक्ट पर काम करता है। और इन तीनों माध्यमों से आज के समय में Tata power की जो टोटल कैपेसिटी है बिजली पैदा करने की वो बारह हज़ार आठ सौ आठ, बारह हज़ार आठ सौ आठ मेगावाट की है। यह काफ़ी हेवी अमाउंट है, मतलब इतनी बड़ी क्वांटिटी में Tata power आज के समय में बिजली पैदा कर रहा है, तो ये काफ़ी बड़ी बात है। अब आते हैं हम लोग उस न्यूज़ के ऊपर जिसके लिए यह वीडियो है। Tata power जो कंपनी एक्वायर करने जा रही है CGPL को, CGPL company को मर्जर के लिए एनसीएलटी से मंजूरी भी मिल चुकी है। अब यह एनसीएलटी क्या है, तो देखिए एनसीएलटी का मतलब होता है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। यह एक संस्था है जो किसी भी दो कंपनियों के मर्जर या एक्विजिशन से लेकर जो मतलब काम होता है वह यही सुलझाती है। इसके अलावा दो कंपनियों का कोई विवाद होता है तो उसका मसला भी एनसीएलटी ही सुलझाती है। तो एनसीएलटी की तरफ से लेकर इसको मंजूरी मिल चुकी है। अब हम लोग CGPL company का प्रोफाइल देखते हैं कि यह कैसी कंपनी है, क्या काम करती थी। ओके, तो देखिए CGPL जो कंपनी है इसका पूरा नाम होता है कोस्टल गार्ड पावर लिमिटेड। यह एक गुजरात बेस्ड कंपनी है और उसमें भी देखेंगे तो बेसिकली मुंद्रा पोर्ट पर ही इसका सारा सारा कारोबार होता था। मुंद्रा पोर्ट पर इसने 4000 मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट लगा रखा है और उससे यह 4000 मेगावाट का बिजली पैदा करती थी। हालांकि देखेंगे CGPL company के ऊपर 10 सालों में इसने ग्यारह हज़ार करोड़ का लॉस दिया है, यानी कि यह एक लॉस मेकिंग कंपनी है। तो सवाल यह है कि जब यह एक ऑलरेडी लॉस मेकिंग कंपनी तो Tata power इसको एक्वायर क्यों कर रही है? तो समझिए, कोई भी कंपनी दूसरी कंपनी में तभी विलय होती है जब उसके ऊपर कर्जे अधिक होते हैं या वह बर्बाद होने जा रही होती है। तब आप सोचिए, अगर कोई कंपनी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, उसका धंधा अच्छा खासा चल रहा है, तो दूसरी कंपनी में क्यों मिलेगी? जब भी सामान्यतः ऐसा देखा जाता है कोई कंपनी अगर दूसरे कंपनी में विलय होने जा रही है तो ज़्यादातर केसेस में ऐसा होता है कि वह पहले से ही बर्बाद हो चुकी होती है या बर्बाद होने वाली होती है। हालांकि यहाँ अगर आप देखेंगे तो यह जो CGPL company है पहले से ही Tata power की ही एक सब्सिडरी कंपनी थी, लेकिन इनका काम अलग अलग होता था, ये अलग अलग अपना काम करती थी, बिजनेसेस इनका अलग अलग था। इसलिए अब यह दोनों कंपनी जो है एक में मर्जर होने जा रही है, यानी कि CGPL का जो मुख्य कंपनी है Tata Power में, उसमें विलय होने जा रहा है। यहाँ तक आप बातें समझ गए। अब समझिए कि इससे फ़ायदा क्या होगा। तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा Tata Power company को होगा। क्या फ़ायदा होगा कि इससे डिसीजन लेने में आसानी होगी, फास्ट डिसीजन कंपनी ले पाएगी। और दूसरा जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, खर्च में कमी आएगी। अलग अलग बिजनेसेस होने से, कंपनी अलग अलग होने से उसमें रॉ मटेरियल्स अधिक लगता था, एम्प्लॉई अधिक लगते थे। अब ये दोनों कंपनी एक होने जा रही है तो एम्प्लॉई कम हो जाएंगे और रॉ मटेरियल्स में भी कमी आएगी। हालांकि मतलब दो कंपनी एक बन रही है तो जाहिर सी बात है कि उसमें खर्चे में कमी आएगी। दूसरी बात, जब CGPL Tata Power में विलय होने जा रही है तो CGPL के पास पहले से कुछ असेट्स होगा, कुछ कैश पैसा होगा, लायबिलिटीज होगी, इस सब का भी मर्जर होगा। हालांकि इस सब का विवाद सबसे पहले NCLT में सुलझा लिया गया होगा कि कितना किसको मिलेगा, तो इसका फायदा भी Tata Power को मिल जाएगा। और जब कंपनी के पास आ, कुछ असेट्स आएंगे, कैश पैसा आएगा, तो Tata Power का जो कंसोलिडेशन रेवेन्यू है उसमें भी ग्रोथ देखने को मिलेगी। ओवरऑल अगर बात करें तो Tata Power को इसमें सबसे ज़्यादा फायदा होगा। और समझिए, जब फायदे की बात हो रही है तो टारगेट की बात करना भी स्वाभाविक है। संजीव भसीन का नाम आपने सुना होगा, शेयर बाजार के दिग्गज खिलाड़ी इनको कह सकते हैं। इन्होंने इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है उसको लेकर टारगेट दिया है दो सौ पैंसठ रुपये से दो सौ सत्तर रुपये के बीच। मतलब जल्द ही Tata Power का शेयर प्राइस आपको दो सौ पैंसठ से दो सौ सत्तर रुपये के बीच जा, जाते हुए दिख सकता है। हालांकि पिछले कुछ समय से Tata Power के शेयर प्राइस में अच्छी खासी तेजी भी देखने को मिल रही है। वर्तमान में दो सौ पैंतालीस रुपये इस कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है। अगर इस कंपनी का शेयर प्राइस दो सौ तैंतालीस बयालीस के आसपास जाता है, वहाँ पर आप इसको बाई कर लीजिएगा। और इसमें हमेशा स्टॉप लॉस लगा के रखिएगा दो सौ तैंतीस रुपये का। जी, स्टॉप लॉस लगाना लगा के रखना जरूरी है इंट्राडे में भी और इक्विटी शेयर में भी। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जो बातें बताई आपको समझ में आई होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है या कोई कन्फ्यूजन रह गया हो तो आप हमसे comment में पूछकर उसको दूर कर सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।